नमस्कार दोस्तों। मित्रों, आज कोरोना वायरस के बारे में मैं बात करूंगा, जिसमें कहा जा रहा है कि जो कोरोना वायरस है वो चार स्टेज पर काम करेगा। आपके भारत देश में अभी इसकी दूसरी स्टेज चल रही है, ऐसा कहा जा रहा है। और कल आपने सुना ही होगा हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जनता कर्फ्यू का ऐलान भी किया गया है कि रविवार को सात बजे से नौ बजे तक सुबह जनता खुद अपने लिए जनता कर्फ्यू का आह्वान करे और सात से नौ बजे के बीच अपने घर में रहे। दोस्तों, हम भारत के नागरिक होने के नाते इस जनता कर्फ्यू का पालन करें, ये हमारी जिम्मेवारी है और इसे सफल बनाएं। ये दोस्तों आज देखेंगे क्यों आह्वान किया गया और इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, और दोस्तों जानेंगे कि कोरोना वायरस की ये फोर स्टेज क्या हैं। ये दोस्तों आपको पेज दिख रहा होगा, दुनिया के महाद्वीपों का ऐसा हाल है दोस्तों, प्रत्येक महाद्वीप में आपका कोरोना वायरस फैला हुआ है इस समय। आप देख सकते हैं ये न्यूज़ है दोस्तों, 16 मार्च की है न्यूज़ मेरे पास। यूरोप, उत्तरी अमेरिका, एशिया, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, छः महाद्वीप दोस्तों आपके पूरी तरीके से चपेट में है कोरोना वायरस के, जबकि अंटार्कटिका तो जन्मविहीन है तो उसमें अभी वायरस उतना प्रभावी नहीं है। मित्रों देखिएगा, अभी दूसरे चरण में है भारत में जो कोरोना वायरस है वो किस चरण में है? दूसरे चरण में। नागरिक सजग रहें तो तीसरे चरण की नौबत नहीं आएगी मित्रों। ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। भारतीय आयुर्विज्ञान शोध परिषद के महानिदेशक डॉक्टर बलराम भार्गव ने दोहराया है कि भारत इस समय कोरोना वायरस के दूसरे चरण में है और नागरिकों ने अगर सजगता बरती, अपनी जिम्मेवारी निभाई तो इस देश में महामारी के तीसरे चरण के रूप में जाएगा ही नहीं ये वायरस। इसलिए दोस्तों हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपके आह्वान किया है जनता कर्फ्यू का। इसलिए दोस्तों आपके प्रत्येक स्टेट के गवर्नमेंट ने आपका स्कूल बंद किया है और पेपर रद्द किए हैं। आगे आने वाली सभी जो आयोजन हैं, जितनी भी सभाएं हैं, सबको स्थगित किया गया है। इसलिए किया गया है कि आपका जो वायरस है उसका संक्रमण अधिक ना हो, ना फैले, वो तीसरी स्टेज में ही ना जाए। ये दोस्तों जो आपका इटली हुआ, चीन हुआ, ये देख देख सकते हैं न्यूज़। इटली, चीन, ईरान, दक्षिण कोरिया जैसे देश आपका तीसरे चरण में या चौथे चरण में पहुंच चुके हैं दोस्तों। ये भारत के चार स्टेज क्या हैं दोस्तों, इसे ध्यान से देखिएगा, मैं आपको नोटिस करके बता दे रहा हूं। देखिएगा, अगर नहीं रहे सजग तो एक महीने में आ सकती है तीसरी स्टेज। पहली स्टेज क्या थी? संक्रमित देशों से आए लोगों में वायरस मिलना, यह पहली स्टेज है दोस्तों जो हम देख चुके हैं। दूसरी स्टेज है बाहर से आए लोगों से स्थानीय नागरिकों में संक्रमण होना, अभी हमारे देशों देश में, इंडिया में यही चल रही है दोस्तों सेकंड स्टेज।
आप पूरा देख सकते हैं। तीसरी स्टेज है दोस्तों, तीस, तीसरी स्टेज में बड़े स्तर पर लोगों में संक्रमण मिलना, किसी खास शहर, राज्य क्षेत्र में संक्रमण होना। दूसरी स्टेज से तीसरी स्टेज में पहुंचने में यह वायरस सिर्फ एक महीने लेता है। दोस्तों इसी को फोकस करते हुए लगभग एक महीने के अंतराल में आपकी सभी छुट्टियां कर दी गई हैं। कॉलेज और महाविद्यालय सभी जगह के सार्वजनिक जो स्थान है सभी जगह छुट्टी की गई है। आपके जो कर्मचारी हैं उनको भी रोक दिया है, कहा गया है कि घर से काम करें। यही वजह है दोस्तों। और आपका जनता कर्फ्यू, इसको आप सफल बनाएंगे, मुझे आशा है दोस्तों। अपना भारत देश है, हम कर्तव्य हैं हमारे ये नागरिक होने के नाते, इसलिए आप इसका पालन करें जनता कर्फ्यू। और चौथी स्टेज होगी दोस्तों, संक्रमण से हुए रोग का महामारी बनना। यह कब खत्म होगी समझ नहीं आना है दोस्तों। ये चौथी स्टेज, इटली, चीन इस स्टेज में पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों ये है चार स्टेज जो आपकी बात की जा रही है कि कोरोना आपका चौथी स्टेज तक जाता है। आपके इंडिया में इस समय सेकंड स्टेज में है। तो दोस्तों सावधानी बरतें और बचाव करें। मित्रों एक नॉर्मल सा उपाय है, आप जानते हैं कि यह वायरस लगभग पाँच या छः दिन आपके गले में रुकता है। तो दोस्तों आप गर्म पानी, चाय हुआ, कॉफ़ी हुआ या गर्म पानी गरारा, सुबह पीते ही हैं पानी, तो दोस्तों हल्का कुनकुना और गर्म पानी पिएं, जिससे यह वायरस पर दोस्तों इफेक्ट करता है। सबसे अच्छा इलाज है दोस्तों, ये बहुत ही सावधानी पूर्वक इलाज है और आराम से कर सकते हैं और सावधानी बरतिएगा, सार्वजनिक स्थान पर मत जाएं। ये दोस्तों आपका इंडिया है, आप सुरक्षित तो हम भी सुरक्षित, क्योंकि दोस्तों ये संक्रामक रोग हैं। अपने आप को बचाएं तो दोस्तों देश अपने आप बचेगा। जनता कर्फ्यू का पालन करेंगे दोस्तों। मुझे विश्वास है मित्रों आप अपने आप को संक्रमण से बचाएंगे और देश को भी सुरक्षित रखेंगे। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।